दोस्तों, आज के इस वीडियो का टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज हम इस वीडियो में transformer की कोर के बारे में बहुत ही डिटेल में समझने वाले हैं। आप ये स्क्रीन पर जो क्वेश्चन देख रहे हैं, इन सभी के बारे में हम बहुत ही डिटेल में समझने वाले हैं। जैसे कि transformer core क्या होती है, transformer core का क्या काम होता है, transformer core को पतले सीट से क्यों बनाते हैं, transformer core के कितने Part होते हैं, transformer core को कितने प्रकार से बना सकते हैं, इन सभी क्वेश्चन का आंसर इस video में हम समझने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं और कुछ शुरुआत करते हैं क्वेश्चन से कि transformer की कोर क्या होती है। transformer के अंदर ये जो पार्ट होता है, जैसे कि आप पिक्चर में देख सकते हैं, जिस पर वाइंडिंग लपेटी जाती है, इसको ही transformer की कोर कहते हैं। transformer core लौह धातु यानी कि फेरोमैग्नेट मटेरियल का एक परतदार सीटों का एक स्ट्रक्चर होता है, जिन सीटों को एक साथ रखा जाता है। यानी कि transformer core बनाने के लिए फेरोमैग्नेट मटेरियल का बहुत सारी पतली पतली सीटें बनाई जाती हैं। फिर उन सीटों को इम्प्रेग्नेटेड पेपर और वार्निश की मदद से इंसुलेट किया जाता है। इस परतदार सीटों को लेमिनेशन कहते हैं। इन लेमिनेशंस की मोटाई जीरो दशमलव दो पाँच एम एम से जीरो दशमलव पाँच एम एम तक रखी जाती है। अब इन लेमिनेशंस को एक साथ रखकर transformer की कोर बनाई जाती है। अब transformer की कोर के पार्ट की बात करें तो एक transformer core को दो भागों में बांटा जाता है, एक होता है योक और एक होता है लिम्ब। transformer core का वह भाग जिस पर वाइंडिंग की जाती है, इसको लिम्ब कहते हैं, और लिम्ब के अलावा कोर का शेष भाग योक कहलाता है। transformer core के लिम्ब को कई बार लेग भी कहा जाता है। कोर के योक और लिम्ब आपस में मिलकर मैग्नेटिक फ्लक्स के लिए एक रास्ता प्रोवाइड करते हैं। अब ये transformer core तो समझ लिया, लेकिन अब क्वेश्चन आता है कि transformer core आखिर करता क्या है, इसका काम क्या होता है। अब यहाँ हम यह बात नहीं करेंगे कि transformer कब वोल्टेज को स्टेप अप और कब वोल्टेज को स्टेप डाउन करता है। हमारा यहाँ मेन उद्देश्य transformer की कोर को समझना है। जैसा कि हम जानते हैं कि transformer में इलेक्ट्रिकल एनर्जी को प्राइमरी साइड से सेकेंडरी साइड में ट्रांसफ़र किया जाता है। यह दोनों वाइंडिंग आपस में इलेक्ट्रिकली आइसोलेट होती हैं, इसलिए एक वाइंडिंग से दूसरी वाइंडिंग में एनर्जी ट्रांसफ़र मैग्नेटिक फ्लक्स के रूप में किया जाता है। इलेक्ट्रिकली आइसोलेट का मतलब होता है ये दोनों कॉइलों के तार आपस में किसी भी प्रकार से जुड़े नहीं होते हैं, ये एक दूसरे से दूर रहते हैं। अब मान लीजिए कि हमारे पास दो कॉइल हैं जिनको हमने पास पास रखा है। जब उनमें से एक में करंट फ्लो कराते हैं तो एक इलेक्ट्रोमैग्नेट फील्ड बनती है और मैग्नेटिक फ्लक्स बनता है जो दूसरी कॉइल को कट करता है, जिससे दूसरी कॉइल में करंट फ्लो करने लग जाता है। यहाँ पर हमारे पास केवल दो कॉइल हैं, जिससे मैग्नेटिक फ्लक्स का जो पाथ यानी रास्ता होता है वो अनफोकस रहता है, क्योंकि यहाँ हमने दोनों कॉइलें हवा में रखी हैं और पहली कॉइल से दूसरी कॉइल में फ्लक्स डेंसिटी बहुत कम रहती है और कम एनर्जी ट्रांसफ़र होती है। अब इन दोनों कॉइलों के बीच एक आयरन कोर ऐड कर देते हैं तो आयरन कोर के माध्यम से पहली कॉइल से दूसरी कॉइल में अधिक मैग्नेटिक फ्लक्स फ्लो करता है, क्योंकि यह आयरन कोर एयर कोर के मुकाबले फ्लक्स को आसान रास्ता देता है, जिससे अधिक एफिशिएंसी से एनर्जी एक कॉइल से दूसरी कॉइल में ट्रांसफ़र होती है। यह इसलिए होता है क्योंकि आयरन की चुंबकशीलता हवा से अधिक होती है। यह उसी प्रकार से होता है जैसे मान लीजिए इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फ्लक्स कारों का एक झुंड है जिसको एक जगह से दूसरी जगह जाना है और हवा की जगह वाइंडिंग को आयरन कोर में लपेटना एक ऐसा है, मान लीजिए कि एक टूटी फूटी सड़क को हटाकर एक हाईवे बना दिया जाए, तब यह अधिक एफिशिएंट हो जाता है। अब कोर के कंस्ट्रक्शन की बात करें तो कोर का निर्माण घनी पैक वाली laminated sheet से किया जाता है, यानी कि लेमिनेशन के बीच से एयर को पूरी तरह से निकाल देते हैं, जिससे लेमिनेशन आपस में बहुत टाइट रहती है, जिससे ओवर हीटिंग और सर्कुलेटिंग करंट कम होता है। एयर गैप कम होने से कोर लॉस कम हो जाता है। कोर में laminated शीट उपयोग होने से eddy current loss भी कम हो जाता है। अब बात करते हैं कि transformer core में किस मटेरियल का उपयोग किया जाता है। वर्तमान समय में cold rolled grain oriented steel का उपयोग transformer की कोर बनाने में किया जाता है। transformer की कोर को बनाने में इसमें तीन से पाँच परसेंट तक silicon का उपयोग किया जाता है। silicon के उपयोग से कोर में hysteresis loss कम हो जाता है। इसके अलावा hot rolled grain oriented steel का भी इस्तेमाल किया जा सकता है, लेकिन इसमें मेन प्रॉब्लम यह है कि इससे जो transformer की कोर बनाया जाता है उसका साइज बढ़ जाता है। इसका उपयोग करने पर एक दशमलव दो छः गुना बड़ा transformer बनता है। सामान्य तौर पर cold roll grain oriented steel का ही कोर बनाया जाता है। कई बार एग्जाम में भी यह क्वेश्चन आ जाता है कि transformer की कोर किससे बनी होती है, तो सबसे पहले तो cold rolled grain oriented steel को टिक करना है, और अगर ये ऑप्शन क्वेश्चन में नहीं है तो silicon steel को टिक करते हैं, और अगर ऑप्शन में silicon steel भी नहीं है तो सॉफ्ट आयरन को टिक कर सकते हैं। अब transformer की कोर की डिजाइन की बात करें तो transformer की कोर कई प्रकार से बनाई जाती हैं, सभी को एक एक करके समझते हैं। पहला है core type. जैसा कि आप इस पिक्चर में देख सकते हैं, इस प्रकार स्ट्रक्चर होता है। इसमें कोर के पास में लो वोल्टेज वाइंडिंग करते हैं, क्योंकि लो वोल्टेज वाइंडिंग में कम इंसुलेशन की आवश्यकता होती है। इसमें फ्लक्स पाथ की लंबाई अधिक होती है, इसलिए रिलक्टेंस ज़्यादा होता है और इसमें लीकेज फ्लक्स भी अधिक होता है। इस डिज़ाइन को अधिक वोल्टेज और कम करंट के लिए उपयोग किया जाता है। इसमें प्रत्येक लिम्ब पर हाई वोल्टेज और लो वोल्टेज वाइंडिंग करते हैं। इस कोर में फ्लक्स का केवल एक ही पाथ होता है और इसमें अधिक वाइंडिंग मटेरियल की आवश्यकता होती है। अब नेक्स्ट है सेल टाइप। जैसे कि आप पिक्चर में देख सकते हैं, इसको कुछ इस प्रकार से डिजाइन किया जाता है। इसमें जो है इसके बीच वाली भुजा पर वाइंडिंग लपेटी जाती है। इसमें फ्लक्स पाथ की लंबाई कम होती है। core type के मुकाबले इसमें कम रिलक्टेंस होता है और कम लीकेज फ्लक्स भी होता है। इसको जो है लो वोल्टेज और हाई करंट के लिए डिजाइन किया जाता है। इसमें लो वोल्टेज और हाई करंट के कारण इसको वेल्डिंग में भी उपयोग किया जाता है। इस transformer को कम वाइंडिंग मटेरियल की आवश्यकता होती है। अब नेक्स्ट है बेरी टाइप कोर। जैसे कि आप पिक्चर में देख सकते हैं, इस कोर को इस प्रकार से बनाया जाता है कि इसके बीच में दोनों प्राइमरी और सेकेंडरी वाइंडिंग की जाती है।
और चारों ओर कोर रहती है, जिसमें एयर गैप बहुत अधिक रहता है, जिसके कारण इसमें डिस्ट्रीब्यूटेड मैग्नेटिक सर्किट बनता है। और इस प्रकार के कोर डिजाइन के कारण दो से अधिक मैग्नेटिक पाथ बनते हैं, जिसके कारण अधिक लीकेज फ्लक्स होता है। इस अधिक लीकेज फ्लक्स के कारण इसमें सेल टाइप और कोर टाइप की तुलना में एफिशिएंसी कम होती है। berry type transformer अधिकांश केस में हाई कैपेसिटी transformer बनाने के लिए उपयोग किया जाता है। इस प्रकार के कोर कंस्ट्रक्शन के कारण इसमें एयर गैप अधिक रहता है, जिसके कारण वाइंडिंग की हीट अच्छे से डिसिपेट हो जाती है। इसी कारण से इसका उपयोग हाई कैपेसिटी के transformer बनाने में किया जाता है। इसका उपयोग स्मॉल रेटिंग के transformer बनाने में नहीं किया जाता है। दोस्तों, अगर अभी भी आपके पास transformer की कोर से संबंधित कोई क्वेश्चन है तो ज़रूर कमेंट में बताएं।